ये टॉपिक में दो टॉपिक मेनली कवर कर रहा हूँ मैं, बड़ा ये syllabus का पार्ट हो जाएगा तुम्हारे। पहला तो meteorological factors influencing dispersion of air pollutants, और दूसरा मैं कर रहा हूँ कवर ये Gaussian plume model for the dispersion of air pollutants and its application. कितना भी बड़ा वीडियो बने, मतलब ज़्यादा वीडियो ज़्यादा लंबा बनेगा तो फिर मुझे दो पार्ट्स में करना पड़ेगा, पर जितना भी बने तुम लोग स्पीड तेज़ कर लेना और मतलब टू एक्स में भी देख लेना। मतलब अगर मेरे तो अगर तुम्हें लगता है ना कि स्पीड ज़्यादा तेज़ है मेरी बोलने की, तो तुम लोग स्पीड अपने हिसाब से सेट करके और ड्यूरेशन को कम कर लेना और इस वीडियो को पूरा देखना, ताकि इसके अलावा तुम्हें मतलब और कुछ देखने की ज़रूरत ना पड़े और ये वाला टॉपिक तुम्हारा अच्छे से कवर हो जाए। तुम्हें नोट्स बनाने हैं तो भी जो मैं लिखूंगा उससे नोट्स बना लेना, इसमें जो पीपीटी में शो करूँगा उससे नोट्स बना सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं। Meteorological factors, इसकी बात करें हम लोग। सबसे पहले देखो मेट्रोलॉजी क्या है। मेट्रोलॉजी को हिंदी में बोलते हैं मौसमी या वातावरणीय, है ना। तो मौसमी या वातावरणीय फैक्टर यानी कारक, मौसमी वातावरणीय कारक जो क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस यानी बढ़ाते हैं। किसको बढ़ाते हैं? dispersion। dispersion किसको? मतलब फैलना या घुलना, हवा में फैलना या घुलना। किसका? Air pollutants का। Air pollutants मतलब वायु प्रदूषकों का हवा में फैलना या बढ़ना या घुलना, जो जो कारक उसको इन्फ्लुएंस करते हैं उसकी बात कर रहे हैं हम लोग Meteorological फैक्टर। अब इसके अंदर देखो केवल वो ही कारक हैं जो इसको बढ़ाते हैं, कम करने वाले कारकों की बात नहीं हो रही भैया। जैसे कहीं कभी कोई बात आ जाए कि रेनफॉल, तो रेनफॉल जो है तो रेनफॉल क्या करता है, इसको pollutants को कम करता है, तो कम करने वाली बात नहीं आ रही, बात आ रही बढ़ाने की। तो बढ़ाने वाले कारकों को हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक तो प्राइमरी और एक सेकेंडरी air pollutants. तो प्राइमरी air pollutants और सेकेंडरी air pollutants जो हैं उनकी अगर हम लोग बात करें तो बात करेंगे हम लोग प्राइमरी air pollutants में सबसे पहले विंड स्पीड की, फिर विंड डायरेक्शन की और फिर एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी की। एक जनरल आइडिया जो सभी के दिमाग में होता है कि हम सभी एमएससी है, हमने इंजीनियरिंग कर रखी है, किसी ने किसी ने एमएससी है कोई, तो आपको ये चीज़ पता है, ये चीज़ आप लोगों को आपके दिमाग में है कि ये विंड स्पीड और विंड डायरेक्शन और एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी किस तरह से प्रदूषकों को फैलाते हैं। ज़्यादा तेज़ स्पीड या ज़्यादा तेज़ स्पीड होगी तो आपको पता है कि भाई पॉल्यूटेंट ज़्यादा ज़्यादा डाइल्यूट होंगे, ज़्यादा डाइल्यूट मतलब जल्दी फैलेंगे एटमॉस्फेयर में। डाइल्यूशन हमारे लिए सही है, पर जो डेंस है वो हमारे लिए थोड़ा हार्मफुल हो जाएगा। ज़्यादा डेंस air pollutants होंगे तो वो हमारे लिए हार्मफुल होंगे। डाइल्यूशन हमारे लिए बेनिफिशियल रहता है, क्योंकि डाइल्यूशन की वजह से हमारे अर्थ में एक लेयर बनती है जो टेम्परेचर को बैलेंस रखती है, कार्बन डाइऑक्साइड को पानी में घुलने से की, की रेट में वृद्धि करती है टेम्परेचर को बढ़ा करके, तो वो बात अलग है।
बात कर रहे हैं हम लोग विंड स्पीड और विंड डायरेक्शन को किससे मेजर करते हैं। तो ये अभी यहाँ मैं मेट्रोलॉजिकल फैक्टर्स का एक जनरल आइडिया दे रहा हूँ तुम्हें। अगर तुम्हें लगता है कि नहीं सर और डिटेल चाहिए मेट्रोलॉजिकल फैक्टर्स की, और डिटेल में बनाओ, तो आप मुझे कमेंट में बता देना कि आपको और डिटेल में चाहिए, तो मैं इसका एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, जिसमें केवल मेट्रोलॉजिकल फैक्टर्स की एक एक बात को और मैं अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ देखो विंड स्पीड और विंड डायरेक्शन दोनों को एक साथ मेज़र कर सकता है कौन, सोनिक एनेमोमीटर। सोनिक एनेमोमीटर जो है वो कैसे करता है, तो वो एक बात सिंपल देखो, आपको पता है जब भी हवा चलती है तो हवा एक जगह से दूसरी जगह जब जाती है तो आपको एक नॉइज़ सुनाई देता है, ठीक है। तो वो जो नॉइज़ है उसको सोनिक मतलब ये साउंड पर काम करता है, उस नॉइज़ को को का की जो एफिशिएंसी है, उसकी जो कैपेसिटी है, उसकी जो इंटेंसिटी है, उसको पकड़ करके ये पता करता है कि हवा कितनी तेज़ चल रही है, कितनी धीरे चल रही है। तो ये साउंड को कैप्चर करके और विंड स्पीड का पता लगाता है। और जिधर से नॉइज़ आ रही है इसका मतलब विंड डायरेक्शन का भी पता लग जाएगा कि किस डायरेक्शन से किस डायरेक्शन के अंदर जा रही है, ठीक है। और जितनी ज़्यादा स्पीड होगी विंड की उतनी एटमॉस्फेयर अनस्टेबल होगा, और जितनी कम स्पीड होगी उतना ही जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो ज़्यादा स्टेबल होगा। अच्छा, एक और बात देखो, ये एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी किस तरह से होती है वो अभी आगे आगे मैं इसको अच्छे से समझाने वाला हूँ, जिसमें हम लोग रेट देखेंगे, लैप्स रेट देखेंगे टेम्परेचर की, वो क्या चीज़ होती है वो भी हम आगे देखेंगे। अभी ये समझ में आ गया होगा आपको प्राइमरी वाला, विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन और एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी। अब बात करते हैं हम लोग, इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट बताई मैंने, सोनिक एनेमोमीटर, ठीक है। अब देखते हैं सेकेंडरी में, सेकेंडरी में क्या क्या आ जाएंगे, सनलाइट, टेम्परेचर। सनलाइट और टेम्परेचर अर्थ का डायरेक्टली रिलेट करता है एक दूसरे के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इनकी बात करें तो देखो सनलाइट और टेम्परेचर जो है वो हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर केमिकल रिएक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। केमिकल रिएक्शंस किसमें, गैसेस के बीच में, गैसेस वाटर सबके बीच में केमिकल रिएक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसकी वजह से आपको पता ही है क्या होगा, secondary type of pollutants form होते हैं। Secondary type of pollutants form होने का मतलब है जैसे ओजोन है ना, पेन, पी एन है ना, polyacrylonitrile, okay, N two O, H two S O four, इस तरह के फॉर्मेल्डिहाइड वगैरह बनते हैं सन और टेम्परेचर की वजह से, सनलाइट और टेम्परेचर के इफेक्ट की वजह से। तो ये क्या करते हैं, ये फोटोकेमिकल स्मोक पैदा करते हैं। फोटोकेमिकल स्मोक क्या होता है इसको भी हम लोग अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। तो फोटोकेमिकल स्मोक पैदा करते हैं। अच्छा, इनको अब देखो यहाँ पे सेंसर देखो, देख जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए हम लोग क्या काम में ले सकते हैं। तो टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए हमें ऐसा मेटल चाहिए जो टेम्परेचर के लिए बहुत सेंसिबल हो, जिसका जो कि टेम्परेचर को ज़्यादा एब्जॉर्ब करता हो। तो उसके लिए हमारे पास में है प्लेटिनम वायर, ठीक है। तो सेंसर जिसके अंदर प्लेटिनम वायर होता है वो सनलाइट और टेम्परेचर को को मेज़र करने के लिए काम में लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं precipitation and humidity. Precipitation and humidity, humidity कब, ह्यूमिडिटी की ह्यूमिडिटी मतलब हो गया क्या, ह्यूमिडिटी मतलब हो गया वातावरण के अंदर जितनी ज़्यादा मॉइस्चर होगा उसको हम, हम लोग एक मतलब उस मॉइस्चर को हम लोग बोलेंगे ह्यूमिडिटी। ओके, अब देखो ये ह्यूमिडिटी भी अलग-अलग तरह से वेरी करती है, जैसे इसमें भी डिपेंड करते हैं फैक्टर्स, जैसे कि आपका जो पानी का सोर्स है वो कितना पास है, कितना दूर है। जैसे कोस्टल रीजन्स के अंदर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, है ना, जिधर इधर ड्राई एंड ड्राई लैंड्स के अंदर ह्यूमिडिटी कम होती है, तो ये उस पर डिपेंड करता है। ह्यूमिडिटी जब ज़्यादा वातावरण के अंदर होगी तो उसकी वजह से जो एटमॉस्फेयर है वो वेट होगा, जहाँ पे कम होगी वो एटमॉस्फेयर ड्राई होगा। तो ड्राई के अंदर किस तरह से air pollutants फैलते ज़्यादा हैं आपको पता है, उसके अंदर डाइल्यूशन ज़्यादा होता है, जबकि ह्यूमिडिटी जहाँ ज़्यादा होती है वहाँ पे air pollutants इतने फैल नहीं पाते और वो एटमॉस्फेयर की मॉइस्चर से ही रिएक्ट कर करके नए सब्सटेंस फॉर्म कर देते हैं। ठीक है, तो ये बात हुई ह्यूमिडिटी की। प्रेसिपिटेशन वही ह्यूमिडिटी से रिलेट करता है। प्रेसिपिटेशन मतलब होता है जमाव, जो जमना, है ना, तो ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगी तो प्रेसिपिटेशन उतना ही ज़्यादा होता है। इस तरह से टोपोग्राफी भी इफेक्ट करती है। टोपोग्राफी कैसे इफेक्ट करती है? टोपोग्राफी इफेक्ट करती है जैसे कोई, जैसे कोई आपने, कि आपकी मान लो कोई जो पावर प्लांट है, मान लो कोई पावर प्लांट जैसे मान लो पॉल्यूशन निकलता है, पावर प्लांट की हाइट कैसी है, बहुत ज़्यादा हाइट है तो वो जो हमारे air pollutants निकलेंगे वो ज़्यादा डिस्पर्स होंगे, कम हाइट है तो नीचे लैंड ग्राउंड लेवल पे रह जाएंगे। तो इस तरह से टोपोग्राफी है वो भी डिपेंड करती है। इसी तरह से ज़्यादा हाइट वाली जगह पर ज़्यादा डिस्पर्जन होगा, कम हाइट वाली जगह पर ग्राउंड मतलब उसका प्रेसिपिटेशन ज़्यादा होगा, डिस्पर्जन कम होगा। ओके, इस तरह से बात होती है। सेम ऐसे ही energy from the sun and the earth rotation drive and atmospheric circulation. इसके लिए जो मैंने इस, इस वाले चैप्टर, इस वाले एग्जाम का जो पहला टॉपिक बना रखा है ना environment के अंदर कि भाई जो मैंने टोपोग्रा ट्रॉपिकल लेयर्स बताई थी आपको, उसके अंदर ट्रोपोस्फियर, हाइड्रोस्फीयर, उसके अंदर किस तरह से टेम्परेचर वेरी करता है वो मैंने समझा रखा है, तो आप जा कर के पहला वाला वीडियो भी देख सकते हैं, है ना। और उसके अंदर मैंने आपको समझा रखा है कि टेम्परेचर किस तरह से वेरी करेगा लेयर्स के अंदर और अर्थ ड्राइव्स किस तरह से मूव करती है साथ साथ। तो ये सिंपल ये बात हुई, ये मैंने एक जनरल आइडिया दिया आपको ये मेट्रोलॉजिकल फैक्टर्स का। अब बात करते हैं हम लोग कि सबसे पहले air pollution क्या होगा, है ना। यहाँ से बेसिक से वापस से शुरुआत करते हैं। एयर air pollution होता क्या है? तो air pollution क्या होता है? प्रेजेंस ऑफ, इसको मैं लिख देता हूँ फिर एकदम समझ। Air pollution क्या है? Presence of one or more pollutants in such concentration or duration so life get affected in biosphere. अब यहाँ बात हो रही है बायोस्फीयर क्या है, तो पहले तो ये देखो कि एक, एक या एक से ज़्यादा pollutants का ऐसी कंसंट्रेशन में, देखो pollutants हमारे लिए हार्मफुल नहीं है, बरसों से pollutants हमारे अर्थ पर हैं, पर जब ये ऐसी कंसंट्रेशन में पहुंच जाए जिसकी वजह से लाइफ इफेक्ट होती है तो उसे पॉल्यूशन कहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बायोस्फीयर क्या है, तो बायोस्फीयर क्या चीज़ है, देखो बायोस्फीयर।
हमारी अर्थ पे तीन, तीन तरह से हम लोग अर्थ को, अर्थ को तीन स्फीयर्स में डिवाइड करते हैं। एक तो लिथोस्फीयर, है ना, मतलब हो गया स्थलमंडल, फिर हो गया हाइड्रोस्फीयर मतलब जल, जलमंडल, और एक हो गया वायुमंडल एटमॉस्फेयर। तो लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर में जहाँ जहाँ पर भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स पाए जाएंगे वो क्या कहलाएगा हमारा बायोस्फीयर। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स को वो जो इफ़ेक्ट करते हैं air pollutants, है ना, ये बात होती है हमारी बायोस्फीयर की। अब बात करते हैं कि ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो क्या-क्या हैं। तो पॉल्यूटेंट्स को हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक तो प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स, एक बात करते हैं हम लोग सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स की। प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स की अगर बात करोगे तो जनरली एक आइडिया दे रहा हूँ सबका मैं, है ना, इसमें ज़्यादा खींच नहीं रहा हूँ क्योंकि मुझे आगे बढ़ना है, वो मेन चीज़ें पढ़ानी है तुमको, तो एक जनरल आइडिया दे रहा हूँ पहले ताकि तुम्हारा टॉपिक इसमें क्लियर रहे। इसमें ऑक्साइड्स आएंगे कौन कौन से, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड और कार्बन के ऑक्साइड। ये तो है प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स। नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स कौन से, एन ओ, एन ओ टू वगैरह। सल्फर के कौन से oxide, S O two, S O three. Carbon के oxide, carbon monoxide, carbon dioxide. Okay, N O, N O two, S O two, S O three, carbon के हो गया कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वगैरह। ओके, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स कौन होंगे, जो प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स की आपस में रिएक्शन की वजह से बनते हैं। तो इसमें जैसे ओजोन, ओ थ्री, है ना, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल बनता है, एन टू ओ बनती है, H two S O four, H N O three, formaldehyde, ये हो जाएंगे हमारे सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स। ये मैंने दिया तुम्हें जनरल आइडिया। अब बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में। देखो दो, दो टर्म्स हैं, एक तो हाई एल्टीट्यूड, एक लो एल्टीट्यूड। हाई एल्टीट्यूड क्या है, पृथ्वी की सतह से जितने हम ऊंचाई पे जाएंगे उसे हम लोग बोलेंगे ये हाई एल्टीट्यूड है। जितना ऊंचे जाते जाएंगे हाई एल्टीट्यूड्स होते जाएंगे। ओके, और लो एल्टीट्यूड मतलब क्या हो गया, सतह के जितने पास आएंगे वो हमारा कहलाएगा लो एल्टीट्यूड। ओके, ये हो गई बेसिक बात। ये मैं मान के चल रहा हूँ कि तुम्हें कुछ नहीं आ रहा अभी इस, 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 इस चीज़ के अंदर, ठीक है। अब ये देखो हमारी हो गई अर्थ। अब जिस वीडियो की मैं बात कर रहा हूँ ना, पहला वीडियो, उसके अंदर थोड़ा सा साउंड का प्रॉब्लम है भैया, उसमें मेरे पास में माइक्रोफोन नहीं था, इसीलिए साउंड उसके अंदर थोड़ा सा पीछे से बैकग्राउंड साउंड भी आ रहा है बहुत ज़्यादा, पर उसको सहन करके वो वाला वीडियो ज़रूर देख लेना। तो देखो उसमें मैंने बता रखा है कि जैसे जैसे हम अर्थ की सरफेस से ऊपर जाते हैं तो हमारे यहाँ पर आ जाती है लेयर्स, है ना, एटमॉस्फेरिक लेयर्स। और एटमॉस्फेरिक लेयर्स की क्या खास बात है कि जब अर्थ से हम ऊपर की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे टेम्परेचर डाउन होता है, टेम्परेचर कम होता है। टेम्परेचर कम क्यों होता है वो भी मैंने उस वीडियो के अंदर बता रखा है। तो टेम्परेचर कम होगा तो किसका टेम्परेचर कम होगा, एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर कम होगा, environment का टेम्परेचर कम होगा। तो हम उसे किस रेट से हाइट पे जाने पर, वाइल गोइंग इन हाइट, मतलब हाई एल्टीट्यूड पे जाने पर टेम्परेचर या हाइट बढ़ रही है, टेम्परेचर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो किस रेट से कम हो रहा है उस रेट को हम लोग बोलेंगे E L R. What is E L R? E L R is environmental lapse rate. Lapse मतलब कमी, environment के टेम्परेचर में होने वाली कमी, ई एल आर। इसे हम लोग एक्चुअल लैप्स रेट भी कहते हैं। ओके, ये बात तुम्हें समझ में आ गई होगी। Actual rate, actual lapse rate क्या है? The rate at which temperature of air decreases with increasing in altitude is called E L R. समझ में आ गया होगा ई एल आर क्या है, ठीक है। अब पहली बात तो हो गई कि भाई environment जो है वो ऊपर जाने पर, हाइट पे जाने पर टेम्परेचर में कमी आती है। अब दूसरी बात है हमारे पास में A L R. What is A L R? Air pollutant lapse rate. Air pollutant lapse rate को अब इसको समझो, ये क्या होगा कि जैसे जैसे pollutants जो हमारे यहाँ अर्थ की सरफेस पे पैदा हो रहे हैं, ये हाइट के साथ में इनका टेम्परेचर भी क्या होगा, कम होगा। अब हाइट पे जाने पर टेम्परेचर इनका भी कम होगा, पर ये जो है ये फिक्स रहता है, मतलब कि कम होना ही होना है, ये बात याद रखना। क्योंकि कम क्यों होना है उसके पीछे कारण समझो। देखो ये एक एडियाबैटिक प्रोसेस है। एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है? एडियाबैटिक प्रोसेस का मतलब होता है कि इसके अंदर हीट का एक्सचेंज नहीं होगा बिटवीन पॉल्यूटेंट पार्टिकल्स। पॉल्यूटेंट के पार्टिकल में हीट का एक्सचेंज नहीं होगा। अगर हीट का एक्सचेंज नहीं हुआ तो इसका मतलब यहाँ पे पीवी की power gamma is equals to क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। अब पीवी की power gamma is equals to constant का मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे प्रेशर डाउन होगा वॉल्यूम बढ़ेगा। अब देखो भैया, ऊपर जाने पर, हाइट पे जाने पर प्रेशर क्या होता है, डाउन होता है। प्रेशर डाउन होगा तो जो pollutants हैं उनको क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम को इंक्रीज करना पड़ेगा। वॉल्यूम इंक्रीज करने के लिए जो pollutants हैं, pollutants इंटरनल हीट का यूज़ करते हैं।
खुद के इंटरनल हीट का यूज़ करेंगे टू इंक्रीज वॉल्यूम। वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए अपनी इंटरनल हीट का यूज़ करेंगे तो इंटरनल हीट क्या होगी, इंटरनल एनर्जी क्या होगी, इनकी कम हो गई। जैसे कम होगी तो इसका मतलब हाइट पे जाने पर इनका टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा। क्योंकि ये एडियाबैटिक प्रोसेस है इसीलिए एयर पॉल्यूटेंट लैप्स रेट को ही हम लोग क्या बोलेंगे, एडियाबैटिक लैप्स रेट। समझ में आ गया होगा एडियाबैटिक लैप्स रेट क्या है। तो आपको ये बार बार टर्म देखने को मिलेगी, एडियाबैटिक लैप्स रेट क्या है और एक्चुअल रेट लैप्स रेट क्या है। समझ में आ गया ये, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ। देखो दोस्तों, एडियाबैटिक लैप्स रेट दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं हम लोग। एक तो बोलते हैं ड्राई एएलआर, दूसरी बोलते हैं वेट एएलआर। ड्राई एएलआर क्या है, अगर मॉइस्चर कंटेंट कम है, less moisture is present, then fast cooling of air pollutant takes place. If moisture content is high, moisture content is high, then slow cooling of air pollutant takes place. इसे हम लोग बोलेंगे वेट एएलआर और इसे बोलेंगे ड्राई एएलआर। समझ में आ गया। अब ये भी याद रखना तुम, ड्राई एएलआर कितनी है तो 9.8 डिग्री सेंटीग्रेड पर किलोमीटर, ठीक है। और वेट एएलआर कितनी है, 6.0 डिग्री सेंटीग्रेड पर किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ से अगर तुमसे क्वेश्चन पूछ ले कि भाई जो, जो जैसे अर्थ की सरफेस है इस पे मान लो 30 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से 500 मीटर की हाइट पे जा रहा हूँ। 500 मीटर की हाइट पे जाने पर बताओ कि कितना टेम्परेचर में वेरिएशन आएगा। तो 500 मीटर की हाइट में जाने पर अगर तुमको टेम्परेचर वेरिएशन देख ला तो 500 मीटर तो मतलब क्या हो गया, आधा किलोमीटर हो गया। आधा किलोमीटर का मतलब हो गया 4.9 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो जाएगा। तो इससे 4.9 डिग्री सेंटीग्रेड को माइनस कर लो ना, ये समझ में आ गया। ये हो गया एडियाबैटिक लैप्स रेट, समझ में आई है। अब बात करेंगे नेक्स्ट। देखो बात करें टाइप्स ऑफ environment की, है ना। तो टाइप्स ऑफ environment, environment को हम लोग चार टाइप्स में डिवाइड करते हैं, okay, on the basis of E L R and A L R, okay. तो इसके अंदर जितना अनस्टेबल environment होगा उतना ही पॉल्यूटेंट की मिक्सिंग ज़्यादा फास्ट होगी, जितना कम स्टेब, जितना स्टेबल environment होगा उतनी एल, ए, जो air pollutants की, अ, मिक्सिंग होगी वो स्लो होगी। तो ये इस तरह से हम लोग इनको चार तरह से डिवाइड करते हैं। फर्स्ट है अनस्टेबल environment, दूसरा है स्टेबल environment। अनस्टेबल का नाम याद रखना super adiabatic environment, okay. Stable का हो गया सब एडियाबैटिक environment. और दो और टाइप है हमारे पास में, एक तो है न्यूट्रल और एक है इन्वर्जन और नेगेटिव environment। तो बात करते हैं सबसे पहले हम लोग सुपर एडियाबैटिक environment की। देखो ये है हमारा ELR, ये तो है हमारा ELR जो हाइट के साथ में जिसका टेम्परेचर कम हो रहा है, ये है हमारा ELR। अब मैं दूसरे वाले को इस ग्रीन से करता हूँ, ये है हमारा ALR, ये ए एल आर है। अगर तुम इन दोनों को देखो तो ए एल आर में हाइट बढ़ने पर टेम्परेचर में वेरिएशन कम हो रहा है, जबकि ई एल आर में टेम्परेचर में वेरिएशन ज़्यादा हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं D T by D H अगर ये देखूं तो ये है हमारा rate of decrease of temperature with the height, है ना। तो अगर इसकी बात करें तो ये हमेशा ई एल आर में ज़्यादा आएगा as compare to A L R. ऐसा क्यों? किसी भी पॉइंट पे अगर तुम देखोगे तो ऐसा ही होगा। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर मान लो दो हाइट के पॉइंट ले लो और एक इसमें हाइट के पॉइंट लो, तो यहाँ पे टेम्परेचर का वेरिएशन कम हो रहा है, यहाँ टेम्परेचर का डिफरेंस ज़्यादा आ रहा है। जब डिफरेंस ऊपर वाली चीज़ ज़्यादा आएगी तो वैल्यू भी ज़्यादा आएगी ना, तो ई एल आर के अंदर वैल्यू ज़्यादा आती है, ए एल आर में कम आती है। तो जब ऐसी कंडीशन होगी तो हमेशा pollutants की रैपिड मिक्सिंग होती है, मतलब ज़्यादा जल्दी मिक्स होता है अनस्टेबल environment में। ओके, ये समझ में आ गया। अब बात करते हैं स्टेबल environment की। स्टेबल environment में क्या होगा, ये तो है तुम्हारी, सॉरी पेन चेंज करूँ मैं, ये तो है तुम्हारी ई एल आर, और जो तुम्हारी ए एल आर है वो इससे कम होगी, मतलब टेम्परेचर, टेम्परेचर में वेरिएशन इन air pollutants का ज़्यादा हो रहा है हाइट के साथ में। इस केस में ऑब्वियस सी बात है, वो सेम चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि ए एल आर ज़्यादा होगी ई एल आर के कंपेयर में, तो pollutants की क्या होगी, बोलते जाओ साथ साथ, स्लो मिक्सिंग होगी, है ना। अब बात करते हैं हम लोग न्यूट्रल environment की। न्यूट्रल environment में देखो थोड़ा सा स्लेंट हो, थोड़ा सा है ना, देखना इस तरह से हल्का सा इस तरह से जा रहा है। ये तो है तुम्हारी ई एल आर, और जो तुम्हारी ए एल आर है वो भी बिल्कुल इसी के बराबर, इसके ऊपर बनती है वैसे, पर मैं थोड़ा साइड में बना रहा हूँ तुम्हें समझाने के हिसाब से, है ना। ये है तुम्हारी ए एल आर। तो दोनों में लगभग लगभग चेंज क्या हो रहा है, एक इक्वल हो रहा है। ये हो गया तुम्हारा न्यूट्रल environment. इस जगह पर E L R is equals to होगी ए एल आर। समझ में आ गया। इस समय कोई चेंज देखने को नहीं मिलता, इसीलिए हम इसको बोलते हैं न्यूट्रल environment. अगली बात कर रहे हैं हम लोग इन्वर्जन और नेगेटिव लैप्स रेट की या नेगेटिव environment की। तो यहाँ देखो इसमें क्या होगा, ये तो तुम्हारी ए एल आर है ही, अब जो ई एल आर है मतलब जो environment में टेम्परेचर कम होना चाहिए, पर यहाँ टेम्परेचर बढ़ जाएगा, ये चीज़ समझ में आ गई होगी तुम्हें, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, इसको हम लोग बोलते हैं इन्वर्जन इन environment. ठीक है, अब बात करते हैं आगे। यहाँ तुमसे एक क्वेश्चन पूछ लिया, यहीं पे बना रहा हूँ मैं क्वेश्चन भी। यहाँ तुमसे एक क्वेश्चन पूछ लिया, एग्जाम्पल कि तुम्हें इस तरह से टेबल दे दी, टेबल दे करके इधर की तरफ एलिवेशन दे रखा है, इधर की तरफ ये तुम्हारा डिग्री सेंटीग्रेड, एलिवेशन किसमें मीटर में, हाइट बढ़ रही है इस तरफ, ये दे दिया चार मीटर और दे दिया चार सौ चौवालीस मीटर। यहाँ टेम्परेचर दे दिया इक्कीस पॉइंट पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड और यहाँ दे दिया पंद्रह पॉइंट सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, तो अब देखो दोस्तों, अब तुम्हें पूछा है कि बताओ ये किस तरह का environment है, है ना। तो इसको कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले ए एल आर तो हमारी सब में फिक्स है दोस्तों, सब में ए एल आर फिक्स है। ये ड्राई ए एल आर लिखी जाएगी जब तक वो कहता नहीं है कि वेट ए एल आर है। तो ड्राई ए एल आर की रेट क्या है, 9.8 डिग्री सेंटीग्रेड पर किलोमीटर, है ना। अब मुझे क्या निकालनी है, ई एल आर निकालनी। अगर ई एल आर निकाल ली तो पता पड़ जाएगा ना environment कैसा है। तो ई एल आर कैसे निकालेंगे, वही D T by D H इक्कीस पॉइंट दो पाँच माइनस पंद्रह पॉइंट सात zero divide by four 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 minus four metre. अब क्योंकि ये मीटर है इसलिए हम लोग किससे डिवाइड कर देंगे, थाउजेंड से। इसको अगर मैं सोल्व करूँगा तो मेरे पास आंसर आएगा बारह पॉइंट छः एक डिग्री सेंटीग्रेड। अब देखो ई एल आर की रेट क्या है, ज़्यादा है, ए एल आर क्या है, कम है। तो when E L R is more than A L R then it is what type of environment, unstable और सुपर एडियाबेटिक environment. समझ में आ गई ये बात, ठीक है, ये आंसर हो गया। ओके, अब देखो ने देखो फैक्ट्रियों से निकलने वाला जो धुआं होता है, जो बेसिकली air pollution का मेन कोज माना जाता है, है ना। उसके अलावा और भी है, जैसे हमारा व्हीकल से निकलने वाला पॉल्यूशन भी air pollution का कोज है, पर मेनली फैक्ट्रियों से निकलने वाला काफ़ी हार्म करता है और वो मेजरली जनरली देखने में आता है कि भाई ये कितना ज़्यादा पोल्यूशन निकाल रहा है। वहाँ पे एक टर्म आएगी, ये प्लूम। ये प्लूम क्या चीज़ होती है, देखो अगर मान लो फैक्ट्री में कोई चिमनी है जिससे आपका एक्चुअली ये जो चिमनी होती है वो हमारे फैक्ट्री से निकलने वाले एग्जॉस्ट को बाहर फेंकने का काम करती है, है ना। इसके अंदर यहाँ पे ई एस पी डिवाइस लगा होता है इस जगह पे, तो ई एस पी डिवाइस जो है वो क्या करता है, इसको इसके अंदर से निकलने वाले धुएँ को के अंदर से पार्टिकल्स को साफ़ करने का काम करता है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर लगा होता है ना, ई एस पी की फुल फॉर्म है, तो वो काम करता है। पर वो बात हम लोग नहीं कर रहे अभी, हम लोग इस दो टर्म्स को क्लियर करें। एक तो ये प्लूम क्या होता है और एक ये स्टैक क्या होता है। देखो ये जो चिमनी है ना जिससे धुआं निकल रहा है, इसको बेसिकली हम लोग बोलेंगे स्टैक, और ये जो धुआं है जिसके अंदर की क्या क्या पार्टिकल्स हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ गैसेज हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स लाइक कोल के पार्टिकल्स या इस तरह के जो एशेज हैं, ऐश वगैरह हैं, फ्लाई ऐश वगैरह हैं, वो पार्टिकल्स इसके अंदर है। तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, प्लूम। अब अगर तुम ये कंटिन्यू देख रहे हो वीडियो तब तो कोई दिक्कत नहीं, अगर तुमने ये कंटिन्यू वीडियो नहीं देखी तो इससे पहले वाली वीडियो जा करके देखो जिसमें मैंने ए एल आर और ई एल आर को समझाया है, क्योंकि A L R E L R समझ नहीं आएगा ना बच्चों, तो फिर तुम्हें पता नहीं पड़ेगा कि इसके अंदर क्या समझा रहा हूँ मैं। ओके, अब देखो ये जो प्लूम है, ये प्लूम पांच तरह का बनता है on the, on the basis of और on the environmental factors. Okay, on the basis of environmental factors की environment के फैक्टर से इफेक्ट होकर के ये पांच तरह का बनता है। पहला लूपिंग, दूसरा कोनिंग, तीसरा फैनिंग, चौथा लॉफ्टिंग और लास्ट है फ्यूमिंग। ओके, तो ये पांच तरह का बनता है। अब ये पांच क्या है उनको हम लोग विस्तार से पढ़ते हैं। देखो लूपिंग की बात करें, लूपिंग क्या है, लूप्स बनना। लूप्स क्या है, देखो अप डाउन ये लूप बन गए ना, ठीक है। तो यहाँ देखो इसमें चिमनी के पास में भी, स्टैक के पास में भी देखो यहाँ पे लूप बन रहे हैं और उसके बाद में इसका वर्टिकल स्प्रेड हो रहा है। वर्टिकल स्प्रेड मतलब हो गया खड़ा फैलाव, खड़ा फैलाव का मतलब हो गया ग्राउंड। देखो इस तरह से देखो, अब ये देखो ग्राउंड लेवल पे ज़मीन के पास पास बहुत ज़्यादा dispersion हो रहा है ना इसका, पोल्यूशन का, तो ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। कितना हार्मफुल है देखो, पास पास में जहाँ यहाँ लोग रहते होंगे इनके ऊपर ये सीधा धुआं इंटरेक्ट करता है इनसे, ठीक है। तो अब ये कब बनता है उसकी कंडीशन देख लेते हैं। सबसे पहले अनस्टेबल एयर, अनस्टेबल एयर का मतलब हो गया कि यहाँ पे जो कंडीशन है वो environment की सुपर एडियाबेटिक कंडीशन है और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इंस्टेबिलिटी है, ठीक है। और यहाँ पे जो पल्म है वो वाइप अप हो रहा है down, up and down to the atmospheric mixes, है ना। अब देखो अगली बात देखो, ये वर्टिकल dispersion मैंने बता ही दिया, ठीक है। और देखो क्यों होता है, तो इसमें देखो कब बनता है, इसकी कंडीशन दे रखी है कि एक तो ये लेस विंड स्पीड होगी जब, ठीक है, उस समय क्या होगा, जब कम हवा चलेगी, कम धीरे धीरे हवा चल रही होगी, उस टाइम क्या होगा कि जो रेडिएशन है वो अगर स्ट्रॉन्ग और मॉडरेट हुआ तो क्या होता है, मैकेनिकल टर्बुलेंस आता है। टर्बुलेंस का मतलब क्या हो गया, टर्बुलेंस का मतलब हो गया रुकावट, है ना। किसकी वजह से रुकावट, या ये बोल सकते हो धक्का, ऐसे भी बोल सकते हैं, हाँ रुकावट या धक्का भी बोल सकते हैं। धक्का उसका बढ़ेगा, किसकी वजह से बढ़ेगा, रेडिएशंस का धक्का बढ़ेगा। ओके, कब, डे टाइम में, दिन के समय ये चीज़ देखने को मिलती है। ओके, अब इसकी वजह से क्या होगी, हाई प्रोबेबिलिटी होगी। किसकी प्रोबेबिलिटी हाई होगी, हाई कंसंट्रेशन, है ना, कहाँ पे, ग्राउंड लेवल पे, स्टैक के पास में जो ग्राउंड लेवल पे, वहाँ पे इसका dispersion ज़्यादा होगा, वहाँ इसकी कंसंट्रेशन हाई होगी। कंसंट्रेशन को कैसे मेजर करेंगे वो हम लोग आगे पढ़ेंगे वीडियो के पार्ट में, ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है कोनिंग। कोन क्या होता है आप समझते ही हैं, है ना। तो ये देखो कोन बन रहा है यहाँ पे, कोन बन रहा है पूरा का पूरा, ओके। तो ये जो कोन है ऐसा क्यों, कब फॉर्म होता है, ऐसा कब फॉर्म होता है, ऐसा फॉर्म होता है जब न्यूट्रल, इसमें लिखा हुआ नहीं, ये बात लिख लेना तुम लोग अलग से, कि जब न्यूट्रल या नियर न्यूट्रल स्टेबिलिटी हो environment की तब ये बनता है। तब क्या होगा कि मॉडरेट हवा चलेगी, ठीक है, और मॉडरेट रेडिएशन रहेगा। दूसरी बात, नीचे से ये टर्बुलेंस आएगा जो इसको ऊपर उठाएगा। इसको ऊपर उठाने के बाद में देखो इसका जब आगे जाएगा ना तो इसके अंदर हॉरिजॉन्टल स्प्रेड होता है, ना कि वर्टिकल स्प्रेड होता है। और हॉरिजॉन्टल स्प्रेड का मतलब हो गया कि ये चौड़ाई में फैलेगा, है ना, ऊपर नीचे ना फैल करके चौड़ाई में फैलेगा, ठीक है। तो ये सही, काफ़ी सही रहता है, ओके। दूसरी बात क्या होता है कि इसके अंदर आ, मतलब एक 90 डिग्री का एंगल बन जाता है स्टैक के साथ में, बिल्कुल 90 डिग्री का एंगल स्टैक के साथ में, ओके। तो राइट एंगल फॉर्म होता है, ओके। और इसमें एक और बात है समझने लायक कि जो ये हॉरिजॉन्टल स्प्रेड है वो वर्टिकल स्प्रेड के इक्वल, इक्विवेलेंट होता है, बिल्कुल इक्वल होता है, है ना। इस वजह से ये फॉर्मेशन होता है। कब होता है, या तो शाम के समय या फिर रात के समय इस तरह का, इस तरह का प्लम आपको देखने को मिलता है, ओके। ये एक स्टैंडर्ड प्लम है, ओके ना। अब बात करते हैं फैनिंग की। फैनिंग कब होगा? जब बहुत ही स्ट्रॉन्ग इन्वर्जन होता है environment में। तो यहाँ नेगेटिव environment जब होता है, जब environment का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो, pollutants का तो धीरे धीरे कम होएगा ही, पर environment का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। तो जब नेगेटिव environment हो तो नेगेटिव ई एल आर की रेट में क्या होता है, ये देखो फैंस फॉर्म होंगे बिल्कुल इस तरह से सीधे सीधे, है ना। इसमें ये बात देखो, जितनी ज़्यादा चिमनी की हाइट होगी ना उतना ही सही रहता है। तो 1200 से 1800 मीटर के अबाउट जाता है ये, ओके। और चिमनी की जितनी हाइट है उतना सही है, तो ये नीचे की तरफ नहीं फैलेगा। नहीं तो देखो ये जो चिमनियाँ है ये बिल्कुल पास है, ये देखो नीचे वाले, ये जो देख रहे हो ना तुम कूलिंग टावर्स, ये कूलिंग टावर से निकलने वाला जो ये ये जो धुआं है, ये, ये मतलब पानी होता है मेनली, पर इसके अंदर भी और भी कंपोनेंट्स होते हैं, केमिकल्स होते हैं। ये देखो एक दूसरे के बिल्कुल पास पास है, तो ये नीचे की तरफ ही यहीं पे फैल रहा है, है ना। तो अगर कम हाइट होगी स्टैक की तो वो ज़्यादा हार्मफुल होगा, जबकि ज़्यादा हाइट होगी तो ये बहुत ही सही रहता है, ओके। दूसरी बात, इसके अंदर जो हॉरिजॉन्टल स्प्रेड होता है ना वो ज़्यादा होता है, इसके अंदर हॉरिजॉन्टल स्प्रेड ज़्यादा होता है। Vertical spread, vertical dispersion supported by the stable atmosphere, okay, ये बात याद रखना। दूसरी बात, pollution does not spread towards the ground, pollution ground पे स्प्रेड ही नहीं होता जब तक, मैंने बताया ना, जब तक ये जो स्टैक है उसकी हाइट ज़्यादा है तो, ओके। और कब होगा, कौन से टाइम पे होगा, ये होगा नाइट के टाइम पे, जब विंड स्पीड तेज हो, हाई विंड स्पीड होनी चाहिए और नाइट का टाइम होना चाहिए, तब होगी क्या, फैनिंग। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग फैनिंग के बाद में फ्यूमिगेशन की बात करें, फ्यूमिगेशन मतलब हुआ कि पूरी तरह से फ्यूम्स बन गए, धुआं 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 धुआं, इसको पूरी तरह से ढक लिया। ये सबसे डेंजरस है, मोस्ट डेंजरस प्लम है फ्यूमिगेशन। फ्यूमिगेशन जनरली आपको देखने को मिलेगा जब बारिश का मौसम हो या बहुत ज़्यादा ठंड हो ना, तब आपको ये देखने को मिलेगा चिमनियों के पास में, जब चिमनियाँ बिल्कुल इस तरह से ही दिखाई देगी जैसे ये फोटो के अंदर दे रखी है। ओके, इसके अंदर होता क्या है फ्यूमिगेशन के अंदर कि एटमॉस्फेयर जो है वो एटमॉस्फेयर की कंडीशंस क्या हो जाती है कि पहले तो टेम्परेचर होता है कम और फिर एकदम से टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो टेम्परेचर जब कम होकर के बढ़ेगा तो इसका मतलब वो कोहरा कोहरा फॉर्म करेगा, है ना। तो इसके अंदर देखो ये मोस्ट डेंजरस प्लम है। दूसरी बात, इसके अंदर जो कंटेमिनेंट्स हैं वो सारे के सारे ग्राउंड पे आ जाते हैं, सारे के सारे नीचे आ जाते हैं कंटेमिनेंट्स। ओके, और ये कब देखने को मिलता है? ये जनरली डे टाइम में देखने को मिलता है, ठीक है। और दूसरी बात, जो रात के समय भी क्या होता है, रात के समय जो अपन ने फैनिंग देखी थी ना, वो फैनिंग जो है वो आधे पौन घंटे के लिए किस में बदल जाती है, फ्यूमिगेशन में कन्वर्ट हो जाती है, है ना। तो ये तो देखने को मिलेगा आपको। नेक्स्ट देखो तुम लोग, नेक्स्ट है लॉफ्टिंग। ये जो लॉफ्टिंग है ये फ्यूमिगेशन का जस्ट उल्टा है। ये सबसे बेस्ट माना जाता है हमारे लिए, सबसे फेवरेबल कंडीशन मानी जाती है हमारे लिए, जब ये चिमनी से निकलने वाला धुआं पूरी तरह से ऊपर का ऊपर ही रहता है और ऊपर से ही चला जाता है। ओके, इसके अंदर होता क्या है, यहाँ देखो कर्व में कि जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है पहले तो इसका बढ़ता है, पहले एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर बढ़ा और उसके बाद में एकदम से कम हो गया। तो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर बढ़ा और फिर कम हो गया, जिसकी वजह से क्या होगा कि इसको एक नीचे की तरफ से एक टर्बुलेंस मिलता है, नीचे की तरफ से बोले एक प्लेटफॉर्म मिलता है, जिसकी वजह से ये नीचे नीचे तो स्टेबल रहता है, नीचे नीचे यहाँ यहाँ तो ये स्टेबल रहेगा और ऊपर की तरफ इसके सारे फ्यूम्स जाएंगे। तो सोचो नीचे पूरा स्टेबल है, मतलब नीचे वाले लोगों को कुछ भी नहीं हो रहा है, जबकि ऊपर ऊपर environment के अंदर इसका डिस्पर्जन हो रहा था। सबसे बेस्ट क्या हुआ, फेवरेबल हो गया ना हमारे in sense of impact on the ground level. Okay, pollutants go up into the environment, they are created when atmospheric conditions are unstable above the plume. ये समझ में आना चाहिए। ओके दोस्तों, तो ये हम लोगों ने बात करें पांच टाइप के प्लम्स की कि ये प्लम्स क्या-क्या होते हैं, है ना। तो इसके बाद में हम लोग बात करेंगे किसकी, इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं Gaussian plume model की। तो Gaussian plume model क्या है वो हम लोग पढ़ेंगे आगे। अभी तक हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्या पढ़ा था, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने प्लम्स पढ़े थे, प्लम्स के टाइप्स पढ़े थे, उसके अंदर स्टैक क्या होता है, प्लम क्या होता है, लूपिंग, कोनिंग, फैनिंग, है ना, लॉफ्टिंग और फ्यूमिंग क्या होती है। ओके, उसके पहले वाले कॉन्सेप्ट के अंदर, उसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था ए एल आर और ई एल आर क्या चीज़ होती है, उसके कॉन्सेप्ट पढ़े थे, और इसी तरह से मेट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स क्या होते हैं उनकी बात करी थी। अब बात करते हैं हम लोग Gaussian सोर्स या Gaussian plume model की पॉइंट सोर्स के लिए। अब देखो यहाँ ये Gaussian का नाम क्यों आता है, क्योंकि Gaussian ने एक इस तरह का कर्व दिया था जिसके अंदर इसने बताया था कि जैसे मान लो कोई पोल्यूटेंट है, तो ये जो पॉइंट सोर्स है, पॉइंट सोर्स मतलब ये यहाँ से मान लो ये आ रहा है, तो इस सोर्स से जितनी जितनी दूरी बढ़ेगी ना उतनी कंसंट्रेशन क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, इसलिए इसका मेनली नाम आता है Gaussian plume model में। ओके, तो ये जो Gaussian plume model है इसको हम लोग विस्तार से पढ़ते हैं कि इससे हमें क्या क्या फाइंड कर सकते हैं, इसकी एप्लीकेशंस क्या है। ओके, तो देखो देखो स्टैक क्या होता है, मैंने बताया जैसे कोई चिमनी है, इसको हम लोग बोल रहे हैं स्टैक। ओके, स्टैक की जो हाइट है उसको मैं स्मॉल एच से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। स्टैक की हाइट को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करें, स्मॉल एच से। अब देखो स्टैक के ऊपर से निकला ये प्लम, ये धुआं निकला है ना, या ये की तरफ जा रहा है, जो धीरे धीरे इसकी जो जो विड्थ है वो बढ़ती जा रही है। यहाँ पे ये जो हमारा ये फॉर्म हो रहा है एनवलप सा, पूरा का पूरा लिफाफे सा, मतलब ये बंद पैकेज फॉर्म हो रहा है धुएं का, इसको हम लोग बोलेंगे टाइम एवरेज प्लम इन्वेलप। अब ये जैसे जैसे आगे जाएगी तो इसके बीच में देखो क्या होता है कि एक टाइम आने के बाद में इसके अंदर बिल्कुल ये फिक्स इसकी रेट हो जाती है, बाहर फिर स्प्रेड होने की रेट बिल्कुल फिक्स हो जाती है। तो हम इस पॉइंट सोर्स से यहाँ एक सेंटर लाइन खींच सकते हैं जिसको हम लोग बोलेंगे time average centre line of plume, ठीक है। अब यहाँ देखो बीच में जो, बीच में किसी कंडीशन पे हम बोलते हैं कि यहाँ पे प्लम है, यहाँ प्लम है, तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, इंटरस्टेनियस प्लम बाउंड्री। ओके, किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे। अब इधर की तरफ स्पीड जा रही है, इधर की तरफ हवा बह रही है, अभी इस तरफ हवा बह रही है, इसलिए हम लोग उसको बोलेंगे इस तरफ होगी क्या, विंड स्पीड इधर से इधर मेज़र की जाएगी। विंड स्पीड किससे मेज़र करते हैं ये हम लोग बात पहले कर चुके हैं पहले वीडियो में। उसके बाद में देखो ये जो बाउंड्री है ना, इस बाउंड्री से सीधी सीधी लाइन खींचो ऊपर, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस सीधी सीधी लाइन से यहाँ तक जब धुआं जाएगा ना, तो ये वाला जो पॉइंट हो गया तुम्हारा, इस पॉइंट को तुम लोग बोलोगे वर्टिकल पॉइंट सोर्स, है ना। अब इस वर्टिकल पॉइंट सोर्स से तुम इस चिमनी के टॉप की हाइट ले लो, ये जो डिफरेंस है तुम्हारा डेल्टा एच, समझ में आ गया। तो ये एच और डेल्टा एच दोनों को जब तुम ऐड करोगे तो तुम्हारे पास में आएगा ये डेल्टा कैपिटल एच। ओके, ये तुम्हारी हो गई मेन इसकी height, vertical point source plus stack height, ठीक है। यहाँ हम लोग इसको मान रहे हैं जेड एक्सिस और इस तरफ हम लोग इसको मान रहे हैं एक्स एक्सिस, और इसके दोनों तरफ इस तरह से ये हो जाएगी तुम्हारी वाई एक्सिस, ठीक है।
इसके अंदर आगे की तरफ देखो, ये हम लोगों ने यहाँ पे इस जगह पे ये एक, ये पहले मैंने अभी जो बताया था कि ये Gaussian ने इस तरह का एक कर्व दिया था, तो ये कर्व हमने फॉर्म किया। इस कर्व को हम लोग स्टडी करके और यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, कंसंट्रेशन। तो Gaussian plume model से हम क्या फाइंड करते हैं, कंसंट्रेशन फाइंड करते हैं। किसकी कंसंट्रेशन, प्लम के अंदर जो air pollutants हैं उनकी कंसंट्रेशन। तो उनकी कंसंट्रेशन फाइंड करने के लिए हमें पहले थोड़े से स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट्स लेने पड़ेंगे और थोड़े से अजम्पशंस लेने पड़ेंगे। अब स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट्स में हम किस किस की बात करते हैं, देखो स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट्स में हम लोग बात कर रहे हैं, पहली बात कि जो ट्रांसपोर्ट है वो किसके द्वारा हो रहा है, विंड के द्वारा हो रहा है, हवा के साथ में लगातार प्लम बह रहा है, पहली बात। ये सब इमेजिन कर रहे हैं हम लोग, ओके। दूसरी बात कि जो dispersion है यानी स्प्रेड है, ठीक है, वो कैसा हो रहा है, normal Gaussian dispersion away from the trajectory, मतलब जहाँ से पोल्यूशन पैदा हुआ उसके बाहर जा रहा है सारा dispersion, ओके। तीसरी बात हम लोग बात कर रहे हैं कि जो dispersion हो रहा है वो उसका जो मतलब जो चिमनी से निकलने वाला जो धुआं है वो उसकी एमिशन रेट कांस्टेंट है, मतलब एक कांस्टेंट रेट के साथ वो धुआं बाहर निकल रहा है। ये तो हो गए स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट्स की। अब बात करते हैं हम लोग कि अजम्पशंस की, कि क्या क्या हमें मान के चलना है, क्या क्या इमेजिन करके चलना है। ये इमेजिनेशन की वजह से ही ये जो Gaussian plume model है ना, ये केवल 50% ही कारगर है भैया, ठीक है, क्योंकि ये जो ये जो अजम्पशंस ये दे रहा है ये हमेशा देखने को नहीं मिलते हैं। तो ये क्या क्या बात कर रहा है, ये बात कर रहा है कि सबसे पहले जो विंड स्पीड है वो कांस्टेंट है, कॉन्स्टेंटली विंड स्पीड है, मतलब ऐसा भी होता है क्या, कौन वेरी, ये तो वेरी करती है विंड स्पीड, फिर भी ये बोलता है कि आपको ये मान के चलना है कि जो हवा की गति है वो एक कांस्टेंट है, किसके साथ, टाइम के साथ और एलिवेशन के साथ, ठीक है। अगली बात, अगली बात ये बोल रहा है जो pollutants हैं उनके बीच में कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, जबकि होती है, फिर भी मान लिया कि नहीं हो रही है। अगली बात, जो टेरेन है वो फ्लैट है और अनऑब्स्ट्रक्टेड है, है ना, फ्लैट टेरेन है, मतलब ये जो हमारा बहाव है ये बिल्कुल फ्लैट जा रहा है और बीच में कोई रुकावट नहीं है। अगली बात, यूनिफॉर्म एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी मिल रही है, है ना। एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी क्या है वो मैं पहले वीडियो में आपको बता चुका हूँ। अगली बात, pollutant is reflected by ground, की जो पॉल्यूटेंट है उसको ग्राउंड रिफ्लेक्ट कर रहा है टर्बुलेंस के थ्रू, नीचे से हवा आ रही है जो उसे ऊपर ही रोके रख रही है, ठीक है। ये बात इसने मानी है, अज्यूम करी है। अब अज्यूम करने के बाद में फिर इसने एक फार्मूला दिया है, उस फार्मूले के अकॉर्डिंग हम लोग किसी भी, किसी भी प्लम का कंसंट्रेशन फाइंड कर सकते हैं। कंसंट्रेशन कैसे फाइंड करते हैं, उसका क्या फॉर्मूला है ये देखिए आप लोग, ये फॉर्मूला देखो। सबसे पहले सी क्या है, कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन किसके रिस्पेक्ट में, एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन और हाइट के रिस्पेक्ट में, ठीक है। अब देखो ये फॉर्मूले में Q क्या है? Q है हमारा rate of emission of pollutant, chimney से निकलने वाला जो धुआं है उसका एमिशन रेट कितना है, ये चिमनी के पैरामीटर से पता पड़ी जाएगा तुम्हें। U क्या है? स्पीड ऑफ विंड, ओके, इसमें पाई तो पता ही है। सिग्मा वाई सिग्मा जेड क्या है? सिग्मा वाई और सिग्मा जेड है standard deviation for Gaussian distribution, okay, या dispersion. नेक्स्ट देखो, एक्सपोनेंशियल की power minus Y square, Y क्या है? सेंट्रल लाइन से जितनी दूरी तक तुमको, सेंट्रल लाइन से जितनी दूरी तक, ये देखो ये सेंट्रल लाइन है, ये हमारा Gaussian कर्व है, तो जैसे मान लो इतनी दूरी तक यहाँ तक तुमको ही निकालना है, तो ये जो डिस्टेंस है ना ये वाई है। फिर उसके बाद में यहाँ तक कंसंट्रेशन निकाल पाएंगे। फिर उसके बाद में एच क्या है? एच वही हाइट है, वही हाइट मैंने बताया था कैसे निकालनी हाइट, तो ये यहाँ इधर मैंने लिख रखा है साइड में कि हाइट जो है वो H plus del small H, ये स्मॉल एच है। एच क्या है? हाइट ऑफ स्टैक, और ये vertical plume raise point, okay, ये इन दोनों को जोड़ करके हम लोग एच निकाल सकते हैं। उसके बाद में बस ये समझ में आ गया। तो इस फॉर्मूले से तुमको क्या निकल करके आएगा? इस फॉर्मूले से तुमको तीन रिलेशन निकल करके आएंगे जो तुमको याद रखने हैं। क्या क्या? पहला, C is inversely proportional to U, मतलब विंड स्पीड जितनी ज़्यादा तेज होगी उतनी कंसंट्रेशन क्या होगी? कम। विंड स्पीड जितनी कम होगी उतनी कंसंट्रेशन होगी ज़्यादा, ठीक है। उसके बाद में C is directly proportional to Q, जितना ज़्यादा एमिशन होगा उतनी ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी। और नेक्स्ट चीज़ आती है हाइट की, कि हाइट का स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है भैया, कि जितनी ज़्यादा हाइट रखोगे उतनी कंसंट्रेशन dispersion की कम आएगी, ठीक है। ये था तुम्हारा Gaussian का डिस्ट्रीब्यूशन का या dispersion का कर्व, जिससे तुम कंसंट्रेशन फाइंड कर सकते हो। इसके अलावा Gaussian में एक हॉलैंड फार्मूला और आता है, इस हॉलैंड फार्मूला से तुम डेल्टा एच का मान भी ज्ञात कर सकते हो। ये हॉलैंड फार्मूला भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, Holland formula, delta H is equals to V S. What is V S? Stack velocity divided by U. ये मैं कैपिटल यू लिखता हूँ विंड स्पीड के लिए, क्योंकि मैंने पहले भी कैपिटल यू यूज़ किया है। 1.5 plus 2.68 into ten raised to power minus 2 P. What is P here? Pressure. T S minus T A. T S क्या है? यह है स्टैक का टेम्परेचर, और टी ए क्या है? एयर का temperature. Divide by T A into D. Okay, D क्या है? स्टैक का डायामीटर।
ये है हमारा फॉर्मूला, हॉलैंड फार्मूला, जिससे हम डेल्टा एच का मान ज्ञात कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये तुम्हारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और इससे मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें तुम्हें एक्सप्लेन कर दी है। तीनों वीडियोस तुम लोगों ने कंटिन्यू देख लेना, कंटिन्यू देख लोगे तो तुम्हें इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी किस तरह से Air pollution का डिस्पर्जन होता है। ठीक है, धन्यवाद।